हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए Valentine Special February 2022 की Love Tarot Reading। एंड देखिए, इस रीडिंग में मेरे पास खास हार्ट कन्फेशंस के कार्ड्स हैं और इन कार्ड्स में हम देखेंगे कि सीक्रेटली आपके पार्टनर आपके लिए क्या महसूस करते हैं या फिर क्या मन ही मन वो आपको कहना चाहते हैं और नहीं कहते हैं। And before I start the reading, wish you all a very very happy Valentine's Day. I wish all the happiness, all the joy for your relationship. And दूसरी बात, अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली Tarot Reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और देखिए, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी, शुरू करते हैं February 2022 की Love Tarot Reading। तो चलिए लिब्रास, देखें कि February 2022 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये Valentine Special है, तो इस रीडिंग में हमारे पास थ्री पाइल्स की जगह पर फोर पाइल्स हैं। एंड फर्स्ट पाइल में हम देखेंगे कि आपकी क्या एनर्जीज रहेंगी, सेकंड पाइल में हम देखेंगे कि आपके पार्टनर की क्या एनर्जीज होंगी, एंड थर्ड पाइल में हम देखेंगे कि फाइनली February मंथ में क्या हो रहा है। और देखिए, फोर्थ पाइल को जैसे कि आप सब लोग ही पढ़ पा रहे होंगे, इसमें हार्ट कन्फेशंस लिखा हुआ है। तो आपके पार्टनर मन ही मन आपके लिए, इस रिलेशनशिप के लिए क्या सोचते हैं लेकिन आपको नहीं कहते हैं, या फिर उनकी क्या सीक्रेट इंटेंशंस हैं, इन्हीं सब चीज़ों को हम जानेंगे फोर्थ पाइल में। एंड लिब्राज, इस वीडियो में हम देखेंगे कि February मंथ में आपकी क्या एनर्जीज रहेंगी। तो लिब्राज, ओवरऑल अगर आपकी एनर्जीज़ देखें तो पूरे ही मंथ में कहीं एक सी एनर्जीज़ रहती हुई दिख रही हैं, जहाँ पे बहुत एक्टिवली आप किसी भी चीज़ में इन्वॉल्व अपने आप को नहीं कर रहे हैं। अगेन, बहुत एक्टिवली किसी भी चीज़ में आप पार्टिसिपेट करते हुए नहीं दिख रहे हैं। और स्पेसिफिकली देखें तो यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है क्वीन ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि February स्टार्टिंग में हो सकता है कि आप एक्शन इनिशिएटिव्स लेना चाह रहे हैं, जो भी इस रिलेशनशिप में हो रहा है उसी को ही लेके कहीं आप बहुत करेजियसली, बहुत बोल्डली अपफ्रंट होके चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, लेकिन ऐसा आप नहीं कर रहे हैं। और देखिए, यहाँ पे सब लिब्रास के लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, लेकिन क्वीन ऑफ वॉन्ड्स के नीचे प्रोटेक्शन का कार्ड कहता है कि ऐसा करके कहीं आप अपने पार्टनर को या फिर इस रिलेशनशिप को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। आपको ऐसे लग सकता है कि अगर अभी आपने बहुत एक्शन इनिशिएटिव्स लिए या फिर अपफ्रंट होके चीज़ों को डील किया तो कहीं इस रिलेशनशिप या फिर आपके पार्टनर के लिए कुछ इश्यूज़, कुछ मसले रह सकते हैं। और देखिए यहाँ पे रॉयल क्राउन का कार्ड भी रेपुटेशन की बात करता है। तो फिर से देखिए अपने पार्टनर की रेपुटेशन, इस रिलेशनशिप की रेपुटेशन या फिर अपनी रेपुटेशन के बारे में आप सोचते हुए दिख रहे हैं। आपको ऐसा लग सकता है कि भाई नाम किसी का भी नहीं ख़राब होना चाहिए। और कुछ लिब्रास के लिए हो सकता है कि मन ही मन आप अपने पार्टनर को लेकर बहुत गर्वित महसूस करते हैं। आपको ऐसा लगता है कि आप कितने लकी हैं कि आपके पार्टनर आपकी लाइफ में हैं। तो देखिए फिर से मैं कहूँगी कि एक प्राइड आप अपने पार्टनर को लेकर महसूस कर रहे हैं। और देखिए मिड फरवरी के बाद से एंड फरवरी तक के लिए यहाँ पे four of swords reverse and hermit के कार्ड्स बिल्कुल ही सिमिलर सी एनर्जीज़ की बात करते हैं। दोनों ही कार्ड्स विड्रॉ करने की बात करते हैं, पैसिव एनर्जीज़ की बात करते हैं। तो देखिए या तो आप बिल्कुल भी एक्शन नहीं ले रहे हैं या फिर आप बिल्कुल भी एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लेना चाह रहे हैं या नहीं ले पा रहे हैं। और देखिए फोर ऑफ सोर्ड्स के कार्ड को अगर आप देख पा रहे हैं तो एक इंसान लेटा हुआ है। और देखिए ये कार्ड भी कहीं बहुत एक रेस्टिंग एनर्जीज़ की बात करता है और कुछ ऐसा ही आपके लिए भी लिब्राज मिड फरवरी में रहता हुआ दिख रहा है। एंड देखिए एंड फरवरी के लिए हर्मिट का कार्ड कहीं इंट्रोस्पेक्टिव एनर्जीज़ की बात करता है, एक मिसिंग फीलिंग की बात करता है, किसी चीज़ को ढूँढने की भी बात करता है। और फिर से मैं कहूँगी कि कुछ ऐसा ही आपके लिए भी फरवरी मंथ में या फिर एंड फरवरी में रहता हुआ दिख रहा है, जहाँ पे जो भी चीज़ें आपके आसपास हैं कहीं वो आपको वो हैप्पीनेस, वो जॉय नहीं दे पा रही हैं। और कहीं देखिए अगेन मैं कहूँगी कि आप किसी चीज़ को ढूंढ रहे हैं और हो सकता है कि इन द प्रोसेस आप किसी को गाइडेंस एडवाइस दे रहे हैं या फिर किसी से गाइडेंस एडवाइस ले रहे हैं। और देखिए हर्मिट के नीचे फर्स्ट पेटल का कार्ड कहता है something is beginning to fade and fall apart, a flower can not bloom again. तो देखिए यहाँ पे फर्स्ट पेटल वाली एनर्जीज कुछ लिब्रास की हो सकती हैं, कुछ लिब्रास को अपने पार्टनर की तरफ से ऐसी एनर्जीज लग सकती हैं। और देखिए नटशेल में ये कार्ड कहता है कि ये कनेक्शन या फिर अट्रैक्शन किसी लेवल पे थोड़ा सा फेड होना शुरू हो रहा है। तो देखिए हो कुछ नहीं रहा है लेकिन शुरू हो रहा है। और देखिए लिब्राज अगर ये आपकी एनर्जीज़ हैं और आप अपने पार्टनर को अपनी लाइफ में चाहते हैं तो इस चीज़ को ज़रूर आप चेक करके करेक्ट करें। और जैसे कि मैंने आपको बोला कि कुछ लिब्राज को अपने पार्टनर की तरफ से ऐसी फीलिंग हो सकती है कि भाई उतना अट्रैक्शन या फिर उतना एंथुजियाज़म उनके मन में आपके लिए या फिर इस रिलेशनशिप के लिए नहीं है। तो देखिए लिब्राज मैं आपको यही कहूँगी कि एनर्जीज़ अप एंड डाउन होती रहती हैं।
कभी भी हम पूरी तरीके से या हमेशा ही उदास नहीं होते हैं और कभी भी हम हमेशा ही खुश भी नहीं होते हैं। अप एंड डाउन होता रहता है। तो कभी हम अपने पार्टनर के लिए बहुत लव महसूस करते हैं, कभी इतना नहीं महसूस करते हैं। और इसका मतलब ये नहीं होता है कि प्यार ख़त्म हो गया या फिर you know कुछ इश्यूज़, कुछ मसले हैं। और हो सकता है कि फरवरी एंड में कहीं आप बहुत एंथुजियाज़म, बहुत एक्साइटमेंट इन जनरल या फिर कुछ चीज़ें चल रही हैं उसकी वजह से इस रिलेशनशिप को लेकर या फिर you know अपने लिए ही नहीं महसूस कर रहे हैं। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए फरवरी 2022 की एनर्जीज। एंड नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि आपके पार्टनर की फरवरी मंथ में क्या एनर्जीज रहेंगी। एंड लिब्राज अब देखते हैं कि फरवरी मंथ में आपके पार्टनर की क्या एनर्जीज रहेंगी। तो देखिए आपके पार्टनर के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है व्हील ऑफ फॉर्चून रिवर्स। और व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड कहीं स्पीड की बात करता है, मूवमेंट की बात करता है, आगे बढ़ने की बात करता है। और देखिए आपके पार्टनर के लिए ये कार्ड रिवर्स है, तो कहीं इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड इश्यूज़ हैं, या मैं कह सकती हूँ कि वो एक स्पीड इस रिलेशनशिप में चाहते हैं, वो चीज़ों को आगे बढ़ाना चाहते हैं, नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाहते हैं। लेकिन देखिए लिब्राज आपके कार्ड्स में हमने देखा था कि आपकी इतनी एक्टिव एनर्जीज़ नहीं हैं, कहीं आप एक्शन लेना चाहते हैं नहीं ले पा रहे हैं और कहीं आप विड्रॉ भी कर रहे हैं। और इसीलिए देखिए सरफेस लेवल पे एक स्पीड चाहने के बावजूद, चीज़ों को आगे बढ़ाने के बावजूद मन ही मन वो पेशेंस रखते हुए दिख रहे हैं। देखिए इस कार्ड में लिखा हुआ है patience is now required, relax and enjoy the sweetness of life, let the universe take care of the details. तो देखिए यूनिवर्स पे या फिर जिस भी गॉड को मा, वो मानते हैं उन पे फेथ करते हुए थोड़ा सा सब्र डीपर लेवल पे रखते हुए दिख रहे हैं। जो भी चीज़ें उनकी लाइफ में हैं उनमें अपने आप को इन्वॉल्व करके एंजॉय करना चाह रहे हैं। लेकिन देखिए मिड फरवरी के बाद से यहाँ पे letter and page of cups के कार्ड कहीं कम्युनिकेशन की बात करते हैं, कहीं मैसेजेस की बात करते हैं, कॉन्टैक्ट करने की बात करते हैं। तो आपके पार्टनर देखिए या तो आपकी तरफ से एक एक्टिव एनर्जीज चाह रहे हैं कि भाई उनको लग सकता है कि आप क्यों इनिशिएटिव्स और एक्शन नहीं ले रहे हैं, या फिर वो चाहते हैं कि पहले जैसे आप you know action initiatives लेते थे, अपफ्रंट होके चीज़ें डील करते थे, वैसे ही आप करें। अगेन देखिए ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं या फिर वो खुद से ही आपको मैसेज करना चाहते हैं, अपनी फीलिंग्स, अपनी you know emotions को कम्युनिकेट करना चाहते हैं, या फिर कुछ लिब्रास के पार्टनर के लिए हो सकता है कि वो कम्युनिकेट भी कर रहे हैं। और देखिए यहाँ पे सेवन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि वो सोचते विचारते हुए दिख रहे हैं कि क्या हो गया कि आप ऐसे कर रहे हैं, क्यों आप ऐसे कर रहे हैं, उनको क्या करना चाहिए। तो अगेन मैं कहूँगी कि एक प्लानिंग बनाते हुए दिख रहे हैं या पॉज करके चीज़ों को और अंडरस्टैंड करना चाहते हैं।
आपकी इन्हीं एनर्जीज़ को और समझना चाहते हैं। लेकिन देखिए एंड ऑफ फेब्रवरी के लिए यहाँ पे toxic and page of cups के कार्ड्स कहते हैं कि उनका you know सब्र ख़त्म हो सकती है, वो फ्रस्ट्रेटेड हो सकते हैं चीज़ों को लेकर और उनको ऐसे लग सकता है कि अब तो बहुत you know ये रिलेशनशिप टॉक्सिक हो गया है। और देखिए सरफेस लेवल के लिए पेज ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि इसी वजह से या अदरवाइज़ भी काफ़ी इमोशनल, काफ़ी सेंटिमेंटल वो हो रहे हैं और उनकी थोड़ी सी इमेच्योर एनर्जीज़ भी रह सकती हैं, जहाँ पे वो अपनी फीलिंग्स, अपने इमोशंस को अगेन मैं कहूँगी या तो एक्सप्रेस करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं। तो देखिए नटशल में आपके पार्टनर की एनर्जीज देखें तो कहीं फरवरी स्टार्टिंग में स्पीड चाहने के बावजूद, चीज़ों को आगे बढ़ाने के बावजूद वो कहीं एक सब्र रख रहे हैं, पेशेंस रख रहे हैं और मिड फरवरी में कहीं वो हैरान हो रहे हैं और मन ही मन सोच रहे हैं कि आप क्यों इतना पैसिव एनर्जीज़ में हैं, क्या हो गया जो आप उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं। और कहीं फिर से मैं कहूँगी कि या तो आपको कम्युनिकेट करना चाह रहे हैं या आपकी तरफ से पहले जैसे कम्युनिकेशन का किसी लेवल पे वेट कर रहे हैं। और देखिए एंड फरवरी तक भी आपकी तरफ से वैसी एनर्जीज़ नहीं मिलने के बाद वो काफ़ी परेशान या काफ़ी फ्रस्ट्रेट भी मन ही मन होते हुए दिख रहे हैं और इमोशनल एंड सेंटिमेंटल भी कहीं होते हुए दिख रहे हैं। तो ये था लिब्राज आपके पार्टनर की फरवरी मंथ की एनर्जीज। एंड नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि फरवरी मंथ में इस रिलेशनशिप में क्या हो रहा है। एंड लिब्राज अब देखते हैं कि फरवरी मंथ में इस रिलेशनशिप में क्या हो रहा है। तो देखिए फरवरी स्टार्टिंग के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है सेवन ऑफ कप्स रिवर्स। और सेवन ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहीं डिस्ट्रैक्शंस को ख़त्म करने की या फिर कम करने की बात करता है, अपने गोल, अपने मकसद पे फोकस करने की बात करता है। और कुछ ऐसा ही आप दोनों या फिर आप दोनों में से कोई एक करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए ये जनरल रीडिंग है तो यहाँ पे ये मकसद, ये गोल सबका डिफर कर सकता है। लेकिन देखिए सेवन ऑफ कप्स के नीचे लव ऑफ मनी का कार्ड है, तो बहुत ज़्यादा लिब्रास दिख रहा है कि आप या आपके पार्टनर अगेन जो भी चीज़ें आपको डिस्ट्रैक्ट कर रही हैं उनको कम कर कर अपनी प्रोफेशनल लाइफ, अपने करियर पे ज़्यादा फोकस करना चाह रहे हैं, कहीं प्रैक्टिकल, टैंजिबल, मटेरियलिस्टिक चीज़ों पे ज़्यादा फोकस करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं। और देखिए कहीं मिड फरवरी के लिए दोनों ही कार्ड्स चेंजेस की बात करते हैं। जजमेंट का कार्ड भी कहीं एंडिंग्स और बिगनिंग्स की बात करता है और विंड्स ऑफ चेंज के कार्ड में तो देखो मेंशन ही किया हुआ है कि चेंज you know किसी तरीके का इस रिलेशनशिप में आ रहा है। और देखिए जजमेंट का कार्ड डिसीजन और चॉइसेस की भी बात करता है। तो आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक हो सकता है कि कोई डिसीजन, कोई चॉइस भी इस रिलेशनशिप को लेकर लेना चाह रहे हैं। और देखिए आपके पार्टनर के लिए यहाँ पे सेवन ऑफ पेंटिकल्स के कार्ड में भी हमने देखा था कि कोई डिसीजन ले रहे हैं या फिर लेना चाह रहे हैं और कहीं उसी से रिलेटेड एक सोच उनके माइंड में चल रही है। तो देखिए ये भी कुछ लिब्रास के पार्टनर के लिए रह सकता है, नहीं तो इन जनरल के लिए।
देखिए, फिर से मैं कहूँगी कि कुछ चीज़ों को एंड करके और स्पेशली वो चीज़ें जो परेशान कर रही थी या फिर इस रिलेशनशिप में किसी भी लेवल पे इश्यूज़ क्रिएट कर रही थी, उन्हीं चीज़ों को आप एंड करके एक नई बिगनिंग किसी भी लेवल पे करना चाह रहे हैं या फिर एक नई बिगनिंग हो रही है। और देखिए विंड्स ऑफ चेंज के कार्ड में लिखा भी है improvement breezes into your love situation. तो देखिए किसी लेवल पे चीज़ें कहीं मिड फरवरी में इम्प्रूव भी होती हुई दिख रही हैं। और देखिए वैलेंटाइंस डे भी कहीं मिड फरवरी में होता है, तो इस हिसाब से देखें तो हो सकता है कि आप लोगों का वैलेंटाइंस ठीक ठाक रहे। एंड देखिए जो भी मिड फरवरी तक हो रहा है, कहीं एंड फरवरी के लिए येस एंड द एम्परर के कार्ड्स कहते हैं कि मन ही मन आप दोनों ही बहुत ही श्योर हैं अपने पार्टनर को लेकर, एक दूसरे को लेकर, इस रिलेशनशिप को लेकर, लेकिन सरफेस लेवल पे कहीं बहुत ज़्यादा खुल के चीज़ें नहीं हो रही हैं इस रिलेशनशिप में। या मैं कह सकती हूँ कि एक लिमिटेशंस, एक रिस्ट्रिक्शंस आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक बनाते हुए दिख रहे हैं, कहीं जिसे कहते हैं ना हेल्दी बाउंड्रीज भी क्रिएट करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए एम्परर भी कहीं एक प्रोटेक्टिव एनर्जीज की बात करता है। तो यहाँ पे लिब्रास देखिए जो भी लिमिटेशंस हैं, रिस्ट्रिक्शंस हैं, उनके पीछे मकसद यही है कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक इस रिलेशनशिप को प्रोटेक्ट करना चाह रहे हैं और शायद इसीलिए डिसिप्लिन तरीके से या फिर सिस्टमेटिक तरीके से आप लोग चलना चाह रहे हैं या फिर चल रहे हैं। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए फरवरी 2022 की रीडिंग। एंड नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कि आपके पार्टनर के क्या सीक्रेट इंटेंशंस हैं आपके लिए। एंड लिब्राज अब देखते हैं कि आपके पार्टनर की क्या सीक्रेट इंटेंशंस हैं आपके लिए इस रिलेशनशिप के लिए। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है डिस्टेंस इज़ नो बैरियर। तो लिब्रास पता नहीं आपके पार्टनर ने कभी आपको कहा या नहीं कहा, लेकिन मन ही मन उनको ऐसा लगता है कि डिस्टेंस यानी कि दूरी कभी भी एक रुकावट, कभी भी एक बैरियर इस रिलेशनशिप के लिए नहीं रह सकती है। इन नटशेल देखिए चाहे आप उनके पास रहें, चाहे आप उनसे कितनी भी दूर रहें या दूर चले जाएं, उनके मन में आपके लिए प्यार मोहब्बत कभी भी कम नहीं होगा। वो उतना ही प्यार, उतनी ही मोहब्बत आपसे करते रहेंगे। और देखिए we will be together and I keep dreaming of you के कार्ड्स कहते हैं कि वो आपके बारे में बहुत ज़्यादा सोचते हैं, वो ख्वाब देखते हैं कि आप दोनों फ्यूचर में साथ में रहेंगे, या फिर देखिए अपना फ्यूचर वो आपके साथ चाहते हैं और उसी से ही रिलेटेड वो एक ख्वाब भी देखते हैं। तो ये था लिब्राज आपके पार्टनर की सीक्रेट इंटेंशंस। एंड अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।